Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग HPSC का पीजीटी ECONOMICS का जो क्वेश्चन पेपर अभी 10 सितंबर को रिसेंटली हुआ है, उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर रहे थे। इसकी ऑलरेडी हम तीन वीडियो, आज हम इसकी थर्ड वीडियो डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके ऑलरेडी टू पार्ट्स आ चुके हैं। आप चैनल पर नए हैं, आपको नहीं पता तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसके अलावा भी आपको चैनल के ऊपर बहुत सारी प्लेलिस्ट ECONOMICS के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स जो हुए हैं उनकी प्लेलिस्ट आपको क्वेश्चन पेपर्स की चैनल पर मिल जाएगी। आप अगर चैनल पर नए हैं, आप ये ढूंढ रहे हैं कि आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस जो है ECONOMICS के प्रैक्टिस करने हैं, तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में से कर सकते हैं। अगर रही बात htet ECONOMICS exam की, अभी नवंबर में क्या होगा आपका htet ECONOMICS का पीजीटी लेवल का हरियाणा का एग्ज़ाम होगा, तो उसके जितने भी previous yearquestion paper 2011 से 2022 तक के अवेलेबल थे, वो सारे के सारे क्वेश्चन पेपर्स चैनल के ऊपर आपको सोल्व हुए मिल जाएँगे। अगर आप ये देखना चाहते हो कि किस तरह का पैटर्न htet ECONOMICS में आया हुआ है, तो आप उन क्वेश्चन पेपर को सोल्व कर सकते हैं। आज का जो हमारा क्वेश्चन पेपर है HPSC का, इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है। इसमें बोला गया है which of the following test is use for testing the overall significance of regression after using the method of ordinary least square. आपको ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर का जो मेथड है उसका यूज कर कर रिग्रेशन जो होता है उसकी ओवरऑल सिग्निफिकेंस को चेक करना है। ये बोला गया है कि आप कौन से टेस्ट का यूज करोगे। फर्स्ट ऑप्शन है T test, F test, chi square test, Z test. आप लोगों को पता है एफ टेस्ट जो होता है वो गुडनेस ऑफ फिट को बताता है। ओवरऑल सिग्निफिकेंस को चेक करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, एफ टेस्ट का यूज करते हैं। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है वारंटेड जो ग्रोथ रेट होती है, हैरोड डोमर का जो मॉडल है ग्रोथ का, उसमें वारंटेड ग्रोथ रेट क्या होती है। वारंटेड ग्रोथ रेट एक ऐसी ग्रोथ रेट कि आप पोटेंशियल है, आप फ्यूचर में उसको क्या कर सकते हो, अटेन कर सकते हो। तो वारंटेड ग्रोथ रेट निकालने का फॉर्मूला बताया था हैरोड डोमर ने। ये क्या है, स्मॉल एस, जिसे क्या बोलते हैं, स्मॉल एस क्या होता है, सेविंग इनकम रेशो होता है। ये क्या होता है, कैपिटल आउटपुट रेशो। तो यहाँ पर ये बोला है हैरोड डोमर मॉडल के अकॉर्डिंग जो वारंटेड ग्रोथ रेट है वो किस पर डिपेंड करती है, तो हम क्या बोलेंगे, अभी मैंने आपको क्या बोला, यहाँ पर सेविंग इनकम रेशो तो दे नहीं रखा, अब क्या दे रखा है आपको, कैपिटल आउटपुट रेशो आपको गिवन है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है मंडल फ्लेमिंग मॉडल में एलएम कर्व का जो स्लोप होता है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, ये कैसा होता है? अपवर्ड स्लोपिंग होता है, वर्टिकल होता है, डाउनवर्ड होता है, हॉरिजॉन्टल होता है। अब आप लोगों को पता है हमारा आईएसएलएम का जो मॉडल है हिक्स और हेंसन ने दिया था। आईएस कर्व आपको क्या बताता है? आईएस कर्व आपको गुड्स मार्केट में इक्विलिब्रियम को बताता है। एलएम कर्व जो होता है वो आपको मनी मार्केट में इक्विलिब्रियम को बताता है। और आपको पता है एलएम कर्व क्या होता है, ये अपवर्ड स्लोपिंग होता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है according to Lewis dual economy grow. आप लोगों को पता है जो लुइस थे उन्होंने क्या दिया था, अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ लेबर दिया था। उस कॉन्सेप्ट को उन्होंने समझाया। उन्होंने क्या बोला, एग्रीकल्चर सेक्टर में लेबर ज़्यादा लगी होने की वजह से लेबर की जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होती है वो क्या होती है, ज़ीरो के बराबर होती है। अब इस प्रॉब्लम का उन्होंने सॉल्यूशन दिया। अब उन्होंने क्या सॉल्यूशन दिया ये आपसे क्वेश्चन में पूछा है। फर्स्ट देखिए, modern manufacturing method is capital intensive. इन्होंने कहा कि ड्यूल इकोनॉमी तब ग्रो करेगी जब आपका उत्पादन करने का जो तरीका है वो कैपिटल इंटेंसिव होगा, या फिर आपके उत्पादन का जो तरीका है वो लेबर इंटेंसिव होगा, या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर क्या करेगा, मॉडर्न जो नए नए इक्विपमेंट्स हैं उनका यूज़ करेगा। एंड फोर्थ है capital is borrow from foreign country. Capital को बोरो किया जाएगा कहाँ से, फॉरेन कंट्री से। अब आप बताइए उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने कहा था एग्रीकल्चर जो सेक्टर होता है ना इकोनॉमी में, उसके अंदर लेबर बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको आपको क्या करना है, इंडस्ट्री सेक्टर में यूज़ करना है, या फिर हम कहें एग्रीकल्चर सेक्टर में आप क्या कर सकते हो, मॉडर्न नई नई जो टेक्निक्स होती हैं उनका यूज़ करो, तब आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करेगी। और जो भी एडिशनल लेबर एग्रीकल्चर सेक्टर में है वो आप क्या करो, इंडस्ट्री सेक्टर में क्या कर दो, ट्रांसफ़र कर दो। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा वो क्या कहलाएगा, agriculture sector use modern equipments. Option number C आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ऑप्टिमम टैरिफ जो होता है उसको डिटरमाइन करना है। कहते हैं ऑप्टिमम टैरिफ का डिटरमाइन करने का पॉइंट वो होता है where the trade indifference curve of tariff imposing country is dash to the offer curve of other country. अब इन्होंने कहा, आप अब लोगों को क्या पता है, ऑप्टिमम टैरिफ की जो डेफिनेशन होती है ना वो क्या होती है कि टैरिफ की इष्टतम दर क्या होनी चाहिए। तो जो संतुलन की जो कंडीशन होती है ना टैरिफ की, वो ये कहती है आपको कि ऑप्टिमम टैरिफ वो टैरिफ होता है जब टैरिफ इंपोज करने वाली कंट्री, मान लो इंडिया, इंडिया और यूएसए के बीच में क्या हो रहा है, ट्रेड हो रहा है, ठीक है, इंडिया और यूएसए के बीच में ट्रेड हो रहा है, तो इंडिया क्या करती है, यूएसए के प्रोडक्ट पर मान लो टैरिफ लगाती है। तो ऑप्टिमम टैरिफ एक ऐसा टैरिफ होता है जब टैरिफ इंपोज करने वाली कंट्री, जैसे इंडिया जब टैरिफ इंपोज करेगी किस पे, यूएसए पे, तो इंडिया का जो इंडिफरेंस कर्व होगा ना ट्रेड का, इंडिया का ट्रेड का इंडिफरेंस कर्व किसके साथ टेंजेंट होना चाहिए, किसके साथ टेंजेंट होना चाहिए, यूएसए जो कि एक फॉरेन कंट्री है उसके ऊपर कर्व से क्या होना चाहिए, टेंजेंट होना चाहिए, तभी आपका ऑप्टिमम क्या आ जाएगा, टैरिफ आ जाएगा। समझ आया? यहाँ पर क्या ऑप्टिमम टैरिफ की डेफिनेशन बनी कि जो टैरिफ लगाने वाली जो कंट्री होती है उसका जो ट्रेड इंडिफरेंस कर्व है, जैसे मैंने कहा इंडिया का ट्रेड इंडिफरेंस कर्व किसके साथ टच होना चाहिए, यूएसए की जो ऑफर कर्व होता है उसके साथ क्या होना चाहिए, टेंजेंट होना चाहिए। अगर मान लो ये हो गया यूएसए का, मान लो ये बी, ये क्या है, यूएसए का क्या हो गया, ऑफर कर्व हो गया, और ये हो गया इंडिया का क्या, ये मान लो इंडिया जो ए कंट्री है उसका ट्रेड इंडिफरेंस कर्व, जब ये दोनों एक दूसरे को टच करेंगे, टेंजेंट करेंगे, तभी आपका जो टैरिफ की रेट होगी वो क्या होगी, ऑप्टिमम होगी। आपसे क्वेश्चन में भी यही पूछा है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, टेंजेंट करना। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। मैंने यहाँ पर देखो डायग्राम भी ऐड किया है, पी टू पॉइंट जो देखो आप डायग्राम में, P two point trade indifference curve को ऑफर कर्व ने टच किया है। ऑप्शन पी टू जो आपका है ऑप्टिमम टैरिफ को दिखाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, before the changing in price, price change होने से पहले, ठीक है, प्राइस चेंज होने से पहले एक्सचेंज रेट दी गई है rupees sixty one dollar. Suppose the Indian price index rise हो जाता है three hundred and US price index जो है राइज हो जाता है टू हंड्रेड। पहले आपको क्या बोला है, एक डॉलर का जो प्राइस है वो क्या है, सिक्सटी है। सबसे पहले आपको यही बोला कि एक डॉलर अगर किसी को चाहिए तो उसको सिक्सटी रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। फिर क्या बोला, इंडिया का जो प्राइस इंडेक्स है वो तीन सौ से बढ़ गया, ठीक है, यूएस का जो प्राइस इंडेक्स है दो सौ से बढ़ गया। अब क्वेश्चन में ये बोला है आपको न्यू इक्विलिब्रियम जो है एक्सचेंज रेट वो बतानी है क्या होगी, आपको क्या बतानी है, न्यू इक्विलिब्रियम एक्सचेंज रेट आपको बतानी है, और किसके हिसाब से बतानी है, अंडर परचेजिंग पावर पैरिटी की जो थ्योरी है, इंटरनेशनल ट्रेड में जो परचेजिंग पावर पैरिटी की जो थ्योरी है उसके हिसाब से अब नई एक्सचेंज रेट क्या होगी आपको ये बतानी है। क्वेश्चन समझ आया? एक डॉलर का प्राइस सिक्सटी, इंडिया का प्राइस इंडेक्स 300 से बढ़ा, यूएस का प्राइस इंडेक्स 200 से बढ़ा। अब आपको नई इंडेक्स बतानी है परचेजिंग पावर पैरिटी की थ्योरी के हिसाब से। अब आप इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या क्या गिवन है। इस क्वेश्चन में आपको गिवन है, आपको इस क्वेश्चन में एक फॉर्मूले का यूज करना है। न्यू एक्सचेंज रेट निकालने के लिए आपको क्या यूज करना है, एक फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। क्या सबसे पहले आप कहोगे previous exchange rate into domestic price index. मैं जो बोल रही हूँ उसको सुनो, क्योंकि इतना लंबा लिखूंगी तो पेज कम पड़ जाएगा। पहले आपको क्या लिखना है, प्रीवियस एक्सचेंज रेट, फिर आपको मल्टीप्लाई किससे करना है, domestic price index upon foreign price index से। अब आपको पता है जो आपका एक डॉलर कितने का है, साठ का है, यही आपकी क्या है, प्रीवियस एक्सचेंज रेट है। तो यहाँ पर आप क्या पुट करोगे, सिक्सटी पुट करोगे, फिर मल्टीप्लाई। अभी हमने कहा इंडिया का प्राइस इंडेक्स कितने से बढ़ा, इंडिया का प्राइस इंडेक्स 300 से बढ़ गया था, और उसके बाद यूएस का जो प्राइस इंडेक्स है कितने से बढ़ा, 200 से बढ़ा था। जब हमने इसको क्या कर दिया, काट दिया, तो आपका क्या आंसर आया, आपका नाइन्टी रुपीज़ आया, ठीक है। तो आपका क्या आंसर आया, एक डॉलर की वैल्यू आपकी क्या आई अब, नब्बे। पहले एक डॉलर की वैल्यू क्या थी, साठ। अब आप क्या कहोगे, आपका जो अगर इसको डॉलर में आप कन्वर्ट करोगे तो आप क्या बोलोगे, पहला जो है एक डॉलर सिक्सटी का था, अब एक डॉलर जो है one point five, one point five का मतलब है अब नब्बे रुपये में एक डॉलर पूरा आ जाएगा और एक आपका आधा डॉलर आएगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, the devaluation which cause the balance of payment to worse off in beginning and improve is called dash effect. Question में बोला है जब एक कंट्री अपनी करेंसी का क्या करती है, डीवैल्यूएशन करती है, अवमूलन करती है, तो उसकी वजह से बोला गया है बैलेंस ऑफ पेमेंट जो होता है, भुगतान शेष की जो स्थिति होती है, स्टार्टिंग में बहुत बुरी होती है, फिर धीरे-धीरे उसमें इम्प्रूवमेंट आती है। तो उसको आप कैसे डायग्राम से दिखाएंगे, उसको हम जे कर्व की हेल्प से दिखाते हैं। आपने पढ़ा होगा इंटरनेशनल ट्रेड में हम यहाँ पर क्या लेते हैं, ये जे कर्व जो होता है ये दिखाता है कि एक कंट्री जब अपना डिवैल्यूएशन करती है, अपनी करेंसी का अवमूलन करती है, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट पर या अगर हम कहें करंट अकाउंट के डेफिशिएट पर क्या प्रभाव पड़ता है। शुरू में बैलेंस ऑफ पेमेंट की स्थिति नेगेटिव होती है, उसके बाद उसमें इम्प्रूवमेंट आनी शुरू हो जाती है और जो ये कर्व बनता है ये आपका जे कर्व है कहलाता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का भी right answer option number C आपका हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है maximum point of inverted U shape Laffer curve show. अब आपको पता है हम एक लेफर कर्व पढ़ते हैं। लाफर कर्व जो आपको क्या दिखाता है, एक तरफ आपकी टैक्स की रेट दिखाता है और एक तरफ आपकी टैक्स रिवेन्यू को दिखाता है। अब आपको क्या दिखाता है कि जैसे जैसे टैक्स की रेट बढ़ती है वैसे वैसे गवर्नमेंट को टैक्स से प्राप्त होने वाला रिवेन्यू बढ़ता है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछा ये गया है कि जो इसका मैक्सिमम पॉइंट होता है, ये जो मैक्सिमम पॉइंट है ये आपको क्या दिखाता है, तो आप ये बोलोगे जो मैक्सिमम पॉइंट है लाफर कर्व का वो आपको ये दिखाता है कि गवर्नमेंट को मैक्सिमम टैक्स रेट में इंक्रीज करने से कितना टैक्स रिवेन्यू इंक्रीज होगा। तो टैक्स रिवेन्यू मैक्सिमम पॉइंट को ये दिखाएगा, क्योंकि इसके बाद अगर इसके बाद क्या हो जाता है, इसके बाद जो है टैक्स रिवेन्यू जो है वो क्या नहीं होता, इंक्रीज नहीं होता टैक्स रेट के बढ़ने पर भी। तो इसीलिए इसका जो ये मैक्सिमम पॉइंट है वो आपको हमेशा क्या दिखाता है, टैक्स रिवेन्यू का मैक्सिमम पॉइंट दिखाता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का भी आपका right answer option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है the availability of less cash with public due to high taxes and reduce public expenditure. अब ये क्वेश्चन में ये बोला गया है कि जब क्या होता है, जब लोगों के पास कैश की कमी हो जाती है, गवर्नमेंट ज़्यादा टैक्स लगाती है, पब्लिक एक्सपेंडिचर को भी वो कम कर देती है, तो ये वाली सिचुएशन क्या कहलाती है, इस सिचुएशन को हम Economics में बोलते हैं फिस्कल ड्रैग बोलते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा। और इस सिचुएशन में गवर्नमेंट ये करती है क्योंकि उसके बजट में काफ़ी ज़्यादा घाटा आ रहा होता है, उसको वो कंट्रोल करने के लिए इस पॉलिसी को अपनाती है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the foreign exchange market, stock exchange market, banking and non banking financial institution are the part of. जो स्टॉक एक्सचेंज मार्केट है, जो बैंकिंग वाली मार्केट है, जो नॉन बैंकिंग मार्केट है, वो सब किसका पार्ट है, उसमें जितने भी रिफॉर्म्स होते हैं वो किसका पार्ट है। तो ये सब पार्ट आपके फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स होते हैं, वित्तीय क्षेत्र में सुधार होते हैं, क्योंकि इन सब का संबंध पैसों से है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है in bivariate regression analyse variable that is being predictable. Regression को एनालाइज करते समय, बाइवेरिएट रिग्रेशन को एनालाइज करते समय आप जो है कौन से वेरिएबल को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। ऑप्शन में बोला है डिपेंडेंट वेरिएबल को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, या आप स्लोप को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, या इसको आप डोनेट करते हैं आर से। तो आप लोगों को पता होगा एक होता है डिपेंडेंट कि रिग्रेशन की जो इक्वेशन होती है उसमें एक वेरिएबल आपका होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, एक वेरिएबल होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। ठीक है, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट किस तरह से होता है, मान लो एक डिमांड है is the function of price, कोई बोले demand is the function of price. अगर यहाँ पे इक्वेशन होती है हमारे पास डिमांड की, तो यहाँ पर आपको क्या समझ आया, डिमांड जो है डिपेंड करती है, किस पर डिपेंड करती है, प्राइस पर। तो प्राइस यहाँ पर आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हुआ और डिमांड यहाँ पर आपकी डिपेंडेंट वेरिएबल हुई। तो आप क्या कहोगे इसके अंदर, इसके अंदर आप ये बोलोगे कि डिपेंडेंट वेरिएबल को आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं। प्रिडिक्ट का मतलब होता है जान सकते हैं उसके बारे में, किसकी हेल्प से, इंडिपेंडेंट वेरिएबल की हेल्प से। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, हमसे यही पूछा है किस वेरिएबल को आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं, तो हम डिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में पता लगा सकते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number A आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये यही, यही वाला क्वेश्चन पे, ये क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन जो है डंपिंग वाला दो बार घूम के आया हुआ है। पहले भी हमने स्टार्टिंग के क्वेश्चंस में इस तरह का क्वेश्चन सॉल्व किया है, अब दोबारा फिर इसको पूछ लिया है। आपसे पूछा है डंपिंग क्या होती है। अब मैं आपको इसको ऑप्शन नहीं पढ़ाती, हमने डंपिंग कई बार कर ली है। डंपिंग एक ऐसी सिचुएशन होती है जब क्या होता है, एक कंट्री अपने प्रोडक्ट को अपनी होम मार्केट में सस्ता बेच, होम मार्केट में महँगा बेचती है और फॉरेन मार्केट में, दूसरे देश की जो मार्केट होती है वहाँ पर वो उसको क्या बेचती है, सस्ता बेचती है। अगर हम एग्जाम्पल की तरफ इसको समझे, अगर जो है इंडिया क्या करे अपने प्रोडक्ट, मान लो उसने कोई जूता बनाया, इंडिया में जूते बनते हैं मान लो, वो अगर वो अपनी मार्केट में महँगा बेचे और मान लो यूएसए के अंदर उसको सस्ता बेचे, तो ये वाली सिचुएशन आपकी डंपिंग की कहलाएगी। तो हम कहेंगे क्या, सेल ऑफ गुड्स अब्रोड, दूसरे देश में लोअर प्राइस पे बेचना है और अपने देश में आपको महँगा बेचना है, तो यही आपकी डंपिंग होगी। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला है रिलेटिव इनकम की जो थ्योरी है जो ड्यूजनबरी ने दी है, इन्होंने कहा है व्हेन करंट इनकम राइज, आपकी करंट इनकम राइज हो जाती है प्रोपोर्शनेटली, करंट इनकम आपकी प्रोपोर्शनेटली राइज हो जाती है पीक लेवल इनकम तक, ठीक है। करंट इनकम कैसे बढ़ जाती है, जो पीक लेवल ये वाली इनकम होती है ना आपकी, करंट इनकम आपकी इसके साथ क्या है, बढ़ रही है प्रोपोर्शनेट में। अब ये बोला है तो इससे आपकी जो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। अब आप एक चीज़ समझो, जब भी किसी भी पर्सन की क्या होती है, इनकम इंक्रीज होती है, तो उसकी एक हैबिट हो जाती है कि उसकी जो कंजप्शन जो है वो कम हो जाता है, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम जो होता है उसका घट जाता है, क्योंकि उसकी बेसिक नीड्स पूरी हो चुकी होती हैं। तो हम क्या बोलेंगे, उसकी APC average propensity to consume जो क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। अब हमेशा याद रखना, इनकम के इंक्रीज होने पर एपीसी आपकी हमेशा जो है डिक्रीज करती है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला तो मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है। अगले क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि प्राइस इलास्टिसिटी किसके साथ मैच करती है। तो आप देखिए प्राइस इलास्टिसिटी का जो फॉर्मूला है P upon Q delta Q upon delta P, ये है ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है, सॉरी पहले वाला क्या जाएगा, सी के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला आप लोगों को पता है कि income elasticity of demand income के साथ जाएगा। सॉरी अब, अब करते हैं इसको। यहाँ पर देखिए आपको मैच करना है, ठीक है। Price elasticity of demand, price elasticity of demand का फॉर्मूला आपको बताना है, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला बताना है, पॉइंट इलास्टिसिटी तो ये हो गई, क्रॉस इलास्टिसिटी का फॉर्मूला बताना है। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको मैच द फॉलोइंग करना है। इसके बाद आप इसको मैच कर सकते हैं। इनकम के साथ सेकंड वाला ये जाएगा, प्राइस वाला प्राइस के साथ मैच कर देना। इस क्वेश्चन में कुछ समझाने का नहीं है, इसमें सिर्फ आपको मैच करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिक्विडिटी ट्रैप का मतलब क्या होता है। लिक्विडिटी ट्रैप एक ऐसी सिचुएशन होती है कि मार्केट के अंदर इंटरेस्ट रेट, ये होती है लिक्विडिटी ट्रैप, इंटरेस्ट रेट ब्याज की दर इतनी कम हो जाती है कि इन्वेस्टर जो होता है, इन्वेस्टर जो होता है इन्वेस्टमेंट करने की बजाय अपने पास पैसे को रखना पसंद करता है, क्योंकि ब्याज की दर बहुत कम है। तो लिक्विडिटी ट्रैप का मतलब होता है इम्प्लाइज कैसी होती है डिमांड, इन जो आपकी इन्फिनिटी होती है, जो मनी की डिमांड होती है ना लिक्विडिटी ट्रैप में इन्फिनिटी होती है, क्योंकि मार्केट के अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना गिर गया कि कोई भी पैसे को इन्वेस्ट नहीं करना चाहता, सारे के सारे पैसे को लोग कैश में रखना चाहते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number C आपका।